Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah for you. Friends, video start करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं अधिक मास की उस अमावस्या तिथि और इससे जुड़े लाभकारी उपायों के बारे में, जिसके साथ ही अधिक मास का समापन होने जा रहा है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। 18 सितंबर से शुरू हुए इस अश्विन अधिक मास का समापन 16 अक्टूबर को होने जा रहा है। शास्त्रों के अनुसार अमावस्या तिथि पितरों की तिथि मानी जाती है, इसलिए यह बहुत खास होती है। कहा जाता है कि अमावस्या तिथि पर किए गए उपाय सबसे ज्यादा फलदायी होते हैं। वैसे भी अधिक मास का महीना मनोकामना पूरी करने वाला महीना माना गया है। साल 2020 में अश्विन अधिक मास का समापन शुक्रवार के बहुत ही शुभ योग में होने जा रहा है, जिस कारण इस विशेष अमावस्या तिथि पर यदि आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय करते हैं तो माता रानी के आशीर्वाद से आपकी हर इच्छा पूरी होकर आपके जीवन से सभी परेशानियों का अंत हो जाता है। अधिक मास की इस अमावस्या तिथि के समापन के साथ ही अगले दिन से शारदीय नवरात्रों का पर्व भी आरंभ हो जाएगा। आश्विन अधिक मास की अमावस्या तिथि 16 अक्टूबर शुक्रवार को आश्विन अमावस्या तिथि प्रारंभ होगी 16 अक्टूबर प्रातःकाल 4:52 पर। अश्विन अमावस्या तिथि समाप्त होगी 17 अक्टूबर प्रातःकाल 1 बजे। आइए जानते हैं इस दिन कौन से काम करने चाहिए। दान करें। अमावस्या तिथि के स्वामी पितृ माने गए हैं और मान्यता है कि पुरुषोत्तम मास में आने वाली अमावस्या को यदि कोई व्यक्ति पितरों के निमित्त गरीबों को दान करता है तो उसे जीवन में कभी धन का अभाव नहीं रहता। यदि आप आज के दिन गरीबों को दान कर भोजन कराते हैं तो आपके जीवन से सभी दुख दरिद्रता दूर हो जाती है। यह मास दान पुण्य की दृष्टि से बेहद लाभकारी होता है। मछलियों को आटे की गोलियां दें। अगर आप काफी समय से आर्थिक परेशानियों से घिरे हैं और बहुत कोशिशों के बाद भी आपको सफलता नहीं मिल रही है तो इस अवसर को हाथ से न जाने दें। पुरुषोत्तम मास की शुक्रवारी अमावस्या के दिन प्रातः स्नान कर भगवान श्री हरि का नाम लेते हुए आटे की छोटी छोटी गोलियां बनाएं और इन गोलियों को मछलियों को खिला दें। ये उपाय आपकी सारी परेशानियों को दूर कर आपको आर्थिक रूप से लाभ कराएगा। इस दिशा में लगाएं दीपक। अमावस्या तिथि मां लक्ष्मी जी को अति प्रिय है, इसीलिए दीपों का पर्व दीपावली भी अमावस्या पर ही मनाई जाती है। इस तिथि को मां की आराधना सुख समृद्धि प्रदान करती है और मलमास की अमावस्या की शाम घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं और इसमें लाल रंग के धागे की बत्ती का प्रयोग करें। अमावस्या पर किए गए इस उपाय के प्रभाव से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और व्यक्ति के घर को धन धान्य से भर देती है। पीपल के नीचे दीपक जलाएं। अमावस्या तिथि के दिन पीपल के वृक्ष का पूजन करना अति शुभ और सौभाग्य में वृद्धि कराने वाला होता है। अधिक मास की अमावस्या के दिन सुबह जल्दी उठकर गायत्री मंत्र जपते हुए सूर्य को जल चढ़ाने के बाद शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का एक दीपक जलाकर रख दें और अपनी मनोकामना का मन में ध्यान करते हुए पीपल के वृक्ष की परिक्रमा करें।
यह उपाय बहुत ही फलदायी माना जाता है। लक्ष्मी विष्णु जी का पूजन। शुक्रवारी अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की भी पूजा अर्चना करने से उनकी असीम कृपा आपको प्राप्त होती है। माना जाता है कि यदि आप शुक्रवार की अमावस्या के दिन मध्य रात्रि में दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु जी का अभिषेक करते हैं तो इस उपाय से आपको मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आर्थिक लाभ प्राप्त होने लगते हैं।